अस्सलाम वालेकुम friend, welcome to my channel Kashish kitchen. आज की रेसिपी आके एकदम मज़ेदार बच्चों का favourite KFC style zinger burger recipe share करने जा रही हूँ। चलिए बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए हाफ़ किलो चिकन को लिया है मैंने। इस तरीके से मीडियम साइज़ थाई पीसेस को कट करके रख लिया है। इसको अच्छी तरीके से धो के रख लिया है मैंने। अब इसमें थोड़े स्पाइसेस को डाल लेते हैं। एक टेबलस्पून नमक, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर, गरम मसाला को डाल लेना है। आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक मिर्च डाल लीजिए। सारे मसालों को चिकन में डाल लेना है। अभी इसमें एक टेबलस्पून ऑयल, एक टेबलस्पून विनेगर, एक टेबलस्पून नींबू का रस को डाल लेना है। अभी इसमें एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट को डाल लेना है। आपके पास अदरक लहसुन का पाउडर हो वो भी यूज़ कर सकते हो। मेरे पास ना था, हम लोग अदरक लहसुन का पेस्ट को यूज़ किया है। अभी सारे मसालों को चिकन को मिक्स कर लेना है अच्छी तरीके से। अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब इसको आधा घंटे के लिए मैग्नेशन करने के लिए फ्रीज़र में रख लेना है। देखिए फ्रेंड, चिकन मैग्नेशन हुए आधे घंटा हो चुका है। अब इसको साइड में रख लेते हैं। हम लोग पहले थोड़ा सॉस को बना लेते हैं। आपके पास शेजवान सॉस हो वो भी यूज़ कर सकते हो, मेरे पास ना था। हम लोग थोड़ा टमाटर केचप को लिया है। अब इसमें आधा टेबल स्पून ऑर्गेनो, आधा टेबल स्पून चिली फ्लेक्स को डाल लेना है। हम लोग इस तरीके से सॉस बनाया है। अभी सारे स्पाइसेस को अच्छी तरीके से टमाटो केचप में मिक्स कर लेना है। अभी अच्छी तरीके से अच्छी तरीके से सॉस को बना लिया है। अब इसको साइड में रख लेते हैं। चिकन कोट करने के लिए हाफ़ किलो मैदा लिया है मैंने। अब इसमें थोड़े स्पाइसेस को डाल लेना है। डायरेक्ट कोट नहीं करना है मैदे को, फीका रहेगा चिकन, इसलिए थोड़े स्पाइसेस को डाल लेना है। आधा टेबल स्पून नमक, आधा टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर को डाल लिया है। अब इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। अब इसको साइड में रख लेते हैं। अब पहले अभी थोड़ा सा पानी को भी लेना है इस तरीके से। दोनों प्लेट में, एक प्लेट में मैदा, एक प्लेट में पानी को लेना है। आधे घंटे मैग्नेशन किया हुआ चिकन को इस तरीके से आटे में कोट करना है। इस तरीके से प्रेस करते हुए एक बार पानी में डिप करना है, फिर और एक बार मैदे में इस तरीके से कोट करना है आटे को प्रेस करते हुए। इसी तरीके से एक या दो बार आटा और पानी से कोट करते रहना है चिकन को। इस तरीके से करने से एकदम KFC style chicken crispy बनेगा। इसी तरीके से सारा चिकन को कोट कर लेना है पानी और मैदे से। पूरा मैदे को अच्छी तरीके से निकाल लेना है सूखा आटे को। इसी तरीके से सारा चिकन को बना लिया है। अब इसको फ्रीज़र में भी कर सकते हो, आठ दिन के लिए रहेगा चिकन। इस तरीके से कोट कर कर ले रख लिया है सारा चिकन को। अब इसको फ्राई कर लेते हैं। मैंने ऑयल को गर्म होने के लिए पहले ही रख लिया है। ऑयल को अच्छी तरीके से गर्म कर लेना है। देखिए फ्रेंड, ऑयल अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। अब इसमें एक एक करते हुए चिकन को डाल लेना है। धीरे धीरे चिकन को डाल लेना है।
बच्चों को इस तरीके से पकाकर खिलाइए, एकदम KFC style chicken burger बनेगा। एक एक करते हुए सारा चिकन को डाल लिया है। एकदम हिलाना नहीं है चिकन को, मीडियम फ्लेम में पका लेना है सारा चिकन को। इसको दोनों साइड टर्न करते हुए पका लेना है। हाई फ्लेम में नहीं पकाना है क्योंकि कच्चा रहेगा, इसलिए मीडियम फ्लेम में चिकन को दोनों साइड टर्न करते हुए चिकन को फ्राई कर लेना है। एकदम गोल्डन ब्राउन हुए तक फ्राई कर लेना है सारा चिकन को। मीडियम फ्लेम में फ्राई करते रहना है। देखिए फ्रेंड, सारा चिकन अच्छी तरीके से गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसको इस तरीके से फ्राई कर लेना है। कितना अच्छा हमारा कलर बन चुका है देखो फ्रेंड चिकन। इस तरीके से सारा चिकन को फ्राई कर लेना है। सारा चिकन को फ्राई कर लिया है। इस तरीके से रहना चाहिए चिकन। अब इसको सर्व कर लेते हैं। मैंने तीन बर्गर बर्गर वाले बन को लिया है। अब इसको इस तरीके से बीच में से कट करके रख लिया है। एक साइड हम लोग पहले ही रेडी किया हुआ सॉस को लगा लेना है। आपके पास शेजवान सॉस हो वो भी यूज़ कर सकते हो। अब इसको एक एक टेबल स्पून सॉस को इस तरीके से एक वाले साइड बन के साइड टमाटो केचप को लगा लेना है और एक साइड मेयोनीज को लगा लेना है। आपको मेयोनीज की रेसिपी चाहिए तो हम लोग लिंक नीचे दे दूँगी, चेकआउट कर लीजिए। हम लोग अभी फाइनली चॉप किया हुआ कैबेज को लिया है। इस तरीके से आपको जो भी सब्ज़ी पसंद हो उस तरीके से रख ले सकते हो। हम लोग कैबेज लिया है, अब इसको इस तरीके से रख लिया है। इसके ऊपर हम लोग फ्राई किया हो चिकन को इस तरीके से एक एक पीसेस को रख लेना है। दूसरे वाले बन के साइड मेयोनीज बन वाले को इस तरीके से ऊपर से रख लेना है। देखिए फ्रेंड, हमारा चिकन जिंगर बर्गर बन चुका है। अगर हमारी रेसिपी आपको पसंद आए तो please like share subscribe my channel Kashish kitchen. Thank you.